अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी 11 variety of bread and buns की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और ये बहुत इंटरेस्टिंग से ब्रेड और बंस हैंगे। इसमें मैं आपको स्वीट और सेवरी दोनों टाइप के बनाना बताऊँगी और अलग अलग शेप्स के साथ बनाएंगे और अलग अलग फ्लेवर्स के साथ बनाएंगे। थोड़ी डिटेल वीडियो है, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा ये सारे बंस और ब्रेड्स सीखते हुए। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगा मैदा चार कप के बराबर। ग्राम से मेजर करेंगे तो ये आधा किलो के बराबर है, 500 ग्राम। ईस्ट ऐड कर देंगे इसके अंदर one and half table spoon के बराबर। और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी नमक वन टीस्पून। शुगर ऐड करेंगे इसके अंदर one and half table spoon. Oil add करेंगे इसके अंदर टू टेबल स्पून के बराबर। ऑयल ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको मैं मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। अच्छा, इधर मैं आपको बता दूँ, इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो तरह के डो बनाना बताऊँगी। एक प्लेन ब्रेड्स या बंस जो हम बनाते हैं उसके लिए डो जो हम अभी बना रहे हैं, एक मैं आपको स्वीट डो बनाना बताऊँगी। तो सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसके अंदर मैंने इसको अच्छे से मिक्स करना है आपने। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक अदद अंडा और इसके अंदर मैं पानी ऐड करूँगी थोड़ा सा। और ये टैप वाटर है, आ, इसके लिए आपको गर्म पानी लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप टैप वाटर के साथ ही आटा बना सकते हैं। तो इसको हम गूंद लेंगे, जैसे हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं उसी तरह से आपने गूंद लेना है। ना बहुत ज़्यादा सख्त होगा ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो इसको आपने मीडियम सा ही रखना है और इसका आपने आटा बना लेना है। तो देखिए आटा हमारा अच्छे से सिमट गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे काउंटर टॉप पे। इस तरह से आपने निकाल लेना है और इसके ऊपर हम ऐड करेंगे ऑयल। तो यहाँ पे थ्री टेबलस्पून ऑयल है मेरे पास, मैं थोड़ा थोड़ा सा करके ऐड करूँगी और इसके साथ इसको हमें स्मूथ करना है अच्छी तरीके से। तो देखिए इसको आपने स्मूथ कर लेना है और स्मूथ करने के लिए आपको ये वाला स्टेप करना होगा। इस तरह से आपने इसको स्मूथ करना है। तो ये आटा जो है पहले थोड़ा सा पतला होगा, फिर उसके बाद सिमट जाएगा और ये चिपकना भी बंद हो जाएगा। हाथों पे जैसे स्टिक हो रहा है तो ये स्टिक भी नहीं होगा, अच्छा सा स्मूथ हो जाएगा। तो आप तकरीबन पाँच से सात मिनट तक इसको अच्छी तरीके से स्मूथ कर लीजिएगा। जितने अच्छे से आपने इसको ये इसको स्मूथ करेंगे उतना ही अच्छी आपकी ब्रेड बन के तैयार होगी। तो देखिए पहले थोड़ा सा पतला हुआ था, फिर उसके बाद ये सिमट गया है इस तरह से।
और जब हम इसको अच्छे से स्मूथ करते हैं तो ये सॉफ्ट हो जाता है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट है। और इसके अंदर इलास्टिक भी आ गया है। तो ये देखिए किस तरह से हो गया है ये। अब इसको मैं रख दूँगी तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए, इसका प्रूफिंग टाइम है। तो आपने बोल के अंदर थोड़ा सा ऑयल लगा देना है अच्छी तरीके से। और इसको मैं कवर करके रख दूँगी एक से डेढ़ घंटे के लिए, इतने में ये राइज़ हो जाएगा। अब आ जाते हैं अपने दूसरे डो की तरफ। तो उसके लिए मैंने मैदा लिया है, दो कप के बराबर है ये, दो cup plus one fourth cup add कर दीजिएगा। और ग्राम से मेजर करेंगे तो ये थ्री हंड्रेड ग्राम्स के बराबर है। इसके अंदर हम चीनी ऐड करेंगे फाइव टेबल स्पून के बराबर, ये हम स्वीट डो बना रहे हैं। और सॉल्ट ऐड करेंगे इसके अंदर हाफ़ टी स्पून, ईस्ट ऐड कर देंगे इसके अंदर हम वन एंड हाफ टी स्पून। और इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी ऑयल तकरीबन वन टेबल स्पून के बराबर और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी अंडा, एक अदद अंडा ले लिया है, ये ऐड कर देंगे। और इसके अंदर हम ऐड करेंगे वनीला एसेंस वन टीस्पून और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका हम डो बना लेंगे। पानी की जगह आप लोग चाहें तो दूध से भी इसका आटा गूंद सकते हैं, क्योंकि ये स्वीट बंस बन के तैयार होंगे। तो अगर आपको मिल्की सा टेस्ट चाहिए तो आप इसके अंदर इसको आप दूध से भी गूंद सकते हैं और वो वो भी रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, इसके लिए गर्म होना ज़रूरी नहीं है। बस इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका हमने एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है। जो हमने पहले डो बनाया था उससे थोड़ा सा सॉफ्ट बनेगा इसका डो। तो देखिए इस तरह से आपने सॉफ्ट कर लेना है इसको। और इसको भी हमने काउंटर टॉप पे निकाल लिया है और इसके बाद इसको भी हमने स्मूथ करना है। अच्छा, इसके अंदर शुगर की क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो ये थोड़ा सा स्टिकी ही होता है, तो ये डो थोड़ा सा इसी तरह से होगा। और इधर मैं आपको हाथ से बनाना बता रही हूँ, अगर आप लोगों के पास मशीन है तो आप उससे भी बना सकते हैं। तो हाथ से बनाने में बस थोड़ा सा टाइम लगता है। तो आपको इसको पाँच से छः मिनट अच्छी तरीके से इसको नीट करना है। इसके ऊपर भी मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है, तो टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करूँगी इसको स्मूथ करने में। तो ये भी थोड़ा सा पहले पतला होगा, फिर उसके बाद ये सिमट जाएगा थोड़ा सा। और इसके लिए मैं स्क्रैपर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा स्टिकी डो होता है इस वजह से। देखिए, तो जब ये आपके हाथ पे थोड़ा सा स्टिक होना बंद हो जाए तो इसका मतलब ये रेडी है डो हमारा, और ये रेडी हो जाएगा इस तरह से। तो देखिए अब इसको मैं रख दूँगी बाउल में और इसको भी हम तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए रखेंगे प्रूफ करने के लिए। तो आपको देखने से अंदाज़ा होगा कितना ये थोड़ा सा पतला हैगा और स्टिकी हैगा ये डो। तो ये इसी तरह से होगा डो। तो बाउल पे भी मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है, इसको हम रख देंगे इस तरह से। इसको भी मैं कवर करके रख दूंगी और तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए इसको हम रखेंगे।
तो इधर हमारा डो राइज़ हो गया है तो सबसे पहले हम प्लेन डो ले लेंगे क्योंकि यही हमने सबसे पहले बना के रखा था। और ये देखिए कितने अच्छे से राइज़ हो गया है, इसको डेढ़ घंटा हो गया था, डेढ़ घंटे में अच्छे से राइज़ हो जाएगा। और अगर आपके एरिया में सर्दी है तो हो सकता है इसको दो से ढाई घंटे भी लग सकते हैं राइस होने में। तो इधर काउंटर टॉप पे मैंने थोड़ा सा मैदा डस्ट कर दिया है, अब इसको हम नीट करेंगे दोबारा से। तो ब्रेड के डो बनाने में यही होता है, इसकी नीडिंग बहुत अच्छी होती है, जितने अच्छे से आप इसको नीट करेंगे उतनी अच्छी आपकी ब्रेड बन के तैयार होती है। तो इसको हम नीट कर लेंगे एक तरह, एक दफ़ा और इस तरह से बहुत ज़्यादा नीट नहीं करना है, बस हल्का सा नीट करना है और इतना नीट करते हैं कि उसकी जो एयर है वो निकल जाए उसके अंदर से। तो इसमें से मैंने थोड़ा सा पोर्शन ले लिया है। अब हम ब्रेड्स को शेप देना स्टार्ट करेंगे। और इधर मैं आपको साइज़ नहीं बता रही हूँ या मेजरिंग नहीं बता रही कि कितना डो लेना है, आप अपने अंदाजे से ले सकते हैं। इधर सिर्फ मैं आपको आइडियाज़ ही दे रही हूँ। तो इधर मैंने थोड़ा सा डो लिया था और उसको मैंने सिलेंडर की तरह इस तरह से लंबा कर लिया था। उसके बाद हमने इसको फ्लैट कर देना है, हाथ से ही बस आपने इसको फ्लैट कर देना है। इधर मैं बना रही हूँ cheese bread बना रही हूँ, तो उसके लिए मैं आपको बता रही हूँ। और आप कोशिश कीजिएगा मैदा थोड़ा हल्का ही लगाएं, बहुत ज़्यादा मैदा नहीं लगाइएगा। उसके बाद इसके ऊपर हम चीज़ रख देंगे। इधर मैंने पीसेस कट कर लिए थे, चेडर और मोज़रेला है मेरे पास, आप लोग चाहें तो ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आप गार्लिक cheese bread बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर आप थोड़ा सा लहसुन जो है वो चॉप करके ऐड कर सकते हैं, साथ में ओरिगेनो वगैरह भी ऐड कर सकते हैं थोड़ा फ्लेवर एनहांस करने के लिए। अब देखें इसको मैंने इस तरह से क्लोज़ कर दिया है, पंच करके आपने अच्छे से क्लोज़ कर देना है और इसको आपने दोबारा से इस तरह से रोल कर लेना है, जिस तरह हम बल वाले पराठे बनाते हैं उसी तरह से। और सेंटर से हमने इसको थोड़ा सा फ्लैट किया था ताकि इसको हम शेप दे सकें और इस तरह से बस हमने इसको ट्विस्ट कर दिया है। ये देखिए, तो ये एक शेप हमारे पास तैयार हो गया है cheese bread का। और इधर मैंने एक baking ट्रे ले ली है, इस पे लगा दिया है बटर पेपर। तो जो भी शेप तैयार होगा उसको मैं इसी ट्रे पे रख दूंगी। और उसके बाद इसको आपने कपड़े से कवर करके रखना है, जितने भी आपने शेप्स बनाने हैं उसे कपड़े से कवर करके ही रखना है, नहीं तो वो हार्ड हो जाएगा ऊपर से ब्रेड जो होगा। तो अब आ जाते हैं अपने दूसरे शेप की तरफ। तो इसके लिए मैंने तीन छोटे छोटे से पोर्शंस लिए हैं और ये हम बना रहे हैं एक तरह का डिनर रोल बना रहे हैं और ये चोटी ब्रेड बन रही है। तो इसके लिए हमें तीन सिलेंडर चाहिए होंगे इस तरह के। ये देखिए, इस तरह से आपने इसको जॉइंट कर लेना है सेंटर से और इस तरह से आपने इसकी नॉट सी बना देनी है ताकि वो खुले नहीं बेक होते हुए। उसके बाद बस आपने इसको चोटी बना देनी है। तो बस इसकी चोटी बना देंगे और ये डिनर रोल रेडी हो जाएगा। इसके अंदर आप लोग सैंडविचेस वगैरह भी बना सकते हैं। आजकल ये बेकरी में काफ़ी कॉमन है और कॉमनली मिल भी जाती है। तो देखिए रेडी हो गया है। इसको भी मैं उठा के ट्रे के ऊपर रख दूँगी एहतियात से।
ये देखिए इसका शेप। और इसको भी आपने कवर करना है। जितनी भी ब्रेड आपने बनानी है, उसको आपने कवर करके ही रखना है कपड़े से। इतने में उसकी प्रूफिंग भी हो जाएगी और आपने कवर करने से क्या होगा, वो हार्ड भी नहीं होगी। इधर मैं नॉट बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने छोटा सा पोर्शन लिया था, उसको मैंने सिलेंडर शेप में बना लिया था और इसकी हमने नॉट बना देनी है। तो ये garlic not बन के तैयार होगी। तो लास्ट में बताऊँगी इसको हम गार्लिक का फ्लेवर कैसे देंगे। इसको भी मैं रख दूँगी। अब आ जाते हैं अपने दूसरे शेप की तरफ। उसके लिए मैंने मीडियम साइज़ का पेड़ा लिया है और इसको आपने इसी तरह से स्मूथ कर लेना है। हम बना रहे हैं यहाँ पे burger buns, तो इस तरह से आपने बस पेड़ा बना देना है। इसके लिए मैंने एक मोल्ड ले लिया है, ये सिल्वर का मोल्ड है ताकि इसका शेप अच्छा सा आए, इस वजह से लिया है। तो उसके अंदर मैंने इसको रख दिया, उसी के अंदर रख के इसको राइस कर लेंगे। तो इधर मैंने एक और शेप बना लेना है। उसके लिए मैं क्या करूँगी, इधर मैं बना रही हूँ क्रोसॉन का शेप बना रही हूँ। बस मैंने इसको बेल लिया है छोटा सा पोर्शन लेके और इस तरह से आपने वी शेप में इसको कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, और इसको हम क्रोसॉन का शेप दे लेंगे। सेंटर से आपने थोड़ा सा कट करना है और इसके बाद आपने इस तरह से इसको फोल्ड कर देना है। ये देखिए ये भी काफ़ी इजी शेप होता है और इसको आपने हल्का सा मोड़ देना है इस तरह से। इसको भी मैं ट्रे में रख दूंगी। अब आ जाते हैं अपनी दूसरी ब्रेड की तरफ। इधर मैं बना रही हूँ focaccia bread. अब लास्ट में मेरे पास जितना डो बचा था वो मैंने ले लिया है, तो ये थोड़ी बड़ी साइज़ की बनाएंगे हम और ये सारा डो ले लिया। इसको हमने थोड़ा सा बेल लेना है और थोड़ा थिक ही बेलना है। मैं आपको उठा के दिखाती हूँ कितना थिक बेलना है और राउंड शेप में ही इसको हम बनाएंगे। ये देखिए इतना थिक होना चाहिए ये। इसको मैं रख दूँगी ट्रे के ऊपर है और उसके बाद हमने इसके ऊपर डाल देना है ऑलिव ऑयल। इसी का फ्लेवर इसके अंदर बहुत अच्छा आता है, तो आपके पास ऑलिव ऑयल हो तो आपने इसके अंदर डाल देना है और इस तरह से फिंगर से आपने इसके ऊपर ये निशान लगा देने हैं ताकि ये जो ऑलिव ऑयल है ये अंदर तक चला जाए। फिर उसके बाद बाकी की चीज़ें आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। अच्छा, इसके ऊपर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑरिगेनो थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ इसके ऊपर, थोड़े से ऑलिव्स लगा दूँगी। आप इसके ऊपर चाहें तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं, हरा धनिया ऐड कर सकते हैं, ऑलिव्स ऐड कर सकते हैं, दोनों तरह के। इसके अलावा आप मशरूम्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो ये आपकी अपनी चॉइस है, ये बनती बहुत मज़ेदार है। और थोड़ा सा ब्लैक पेपर और सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर बस मैंने यही चीज़ें ऐड की हैं, थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है और थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें ऐड कर दी हैं। और इस ये टेस्ट में बहुत मज़ेदार होती है और मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है, इसलिए बड़े साइज़ की बनाई है मैंने। अच्छा, यहाँ पे क्योंकि शेप देते देते मुझे काफ़ी टाइम हो गया था, तो ये जो हमारे ब्रेड जो हमने बनाए थे, जो शेप्स बनाए थे वो राइज़ हो चुके हैं। तो इसको मैंने बस अंडा लगा दिया है और cheese bread के ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल दिया है। नॉट्स मैंने दो बना ली थी, तो इनके ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑरिगेनो और गार्लिक पाउडर ऐड किया है। आप लोग जब ये garlic knots बनाए ना, तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा चॉप किया हुआ फ्रेश गार्लिक ऐड कर दीजिएगा बटर के साथ और थोड़ा सा हरा धनिया या फिर पासले। तो इसका सही तरीक़ाकार यही है। सबके ऊपर मैंने अंडा लगा दिया है और जो क्या कहते हैं, मैंने चुटिया वाली ब्रेड बनाई थी उसके ऊपर मैंने थोड़े से तिल ऐड कर दिए हैं। burger bun के ऊपर भी मैंने थोड़ा सा तिल ऐड कर दिया है और उसके बाद इसको मैं बेक करने के लिए रख दूँगी। तकरीबन टू हंड्रेड डिग्री पे आपने इसको बेक करना है।
ट्वेंटी फाइव टू थर्टी मिनट्स के लिए। ये आप लोग देख लीजिएगा आपकी ओवन की हीट कैसी है। इसको हाई फ्लेम पे ही रखते हैं और जो लोग इलेक्ट्रिक ओवन में बेक करेंगे वो दोनों रॉड्स ऑन करके बेक करेंगे। पतीले के टाइमिंग आगे मेंशन कर दूँगी। अब आ जाते हैं अपने स्वीट बंस की तरफ। तो इसका भी डो जो है वो अच्छे से राइज़ हो गया है। अब इसके ऊपर भी हम काम करना स्टार्ट करते हैं। तो काउंटर टॉप के ऊपर मैंने मैदा डस्ट कर लिया है, थोड़ा ज़्यादा डस्ट किया है क्योंकि ये थोड़ा सा स्टिकी होता है और ये थोड़ा इतना ही पतला होता है। इसको अगर आप थोड़ा हार्ड रखेंगे ना तो आपकी ब्रेड जो है बन बनते वक्त तो बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी, लेकिन जब वो थोड़ी ठंडी होगी तो वो हार्ड हो जाएगी। तो एक ही मिस्टेक आती है। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा मैदा डस्ट किया है, इसको हम नीट कर लेंगे। तो इस स्टेज पर आप थोड़ा सा मैदा इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने थोड़ा ज़्यादा मैदा लिया है और मैं कोशिश करूँगी इस पर कम से कम ही मैदा लगाऊँ, ज़्यादा मैदा ना लगाऊँ। तो लेकिन काम करने के लिए आपको उसको नीट करना है तो मैदा तो डस्ट करना पड़ेगा इसके ऊपर। तो देखिए इसको भी मैंने थोड़ा सा नीट कर लिया है और स्मूथ कर लिया है। अब इसके मैं पीसेस कट कर लूँगी जितने मुझे पोर्शंस चाहिए उस हिसाब से। और मैं इसको इधर आपको वही कि आपको मेजरमेंट नहीं बता रही हूँ, बस अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आप बना सकते हैं। बस इधर मैं आपको आइडियाज़ दे रही हूँ कि आप डो से कितनी सारी ब्रेड्स बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक पोर्शन ले लिया है मैंने और मैदे को हम हटा देंगे, साइड पे कर देंगे। और इधर मैं बना रही हूँ स्वीट बन, जो येलो वाले बन होते हैं जिसके अंदर अशरफियाँ वगैरह ऐड होती हैं, तो वो हम बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा ज़र्दा फूड कलर ले लिया है, थोड़े से दूध के अंदर इसको डिज़ोल्व कर लिया था और इसको मैं मिक्स करूँगी इसके अंदर। और अगर आप ये एक ही तरह का जैसे बन बनाना चाहते हैं, सिर्फ स्वीट बन्स ही बनाना चाहते हैं येलो कलर के, तो आप पूरे डो के अंदर कलर ऐड करके और ये डो बना सकते हैं, मतलब आटा गूंद सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने मिक्स किया है और देखिए मिक्स कर रही हूँ तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कितना ये पतला डो हैगा। अब उसके बाद जब कलर मिक्स हो जाएगा फिर इसके अंदर हमने ये आ, क्या कहते हैं अशरफियाँ ऐड कर देनी है इस तरह से। बस वन वन टेबल स्पून ही ऐड किया है। इसको भी मैं स्मूथ कर लूँगी इसके साथ ही, क्योंकि अशरफियों के अंदर भी थोड़ी नमी होती है, इस वजह से थोड़ा सा मैदा ऐड करके इसको मैंने स्मूथ कर लिया ताकि इसका हम पेड़ा बना सकें। वैसे ये राउंड शेप में ही होता है तो मैं राउंड शेप में ही बनाऊंगी इसको। तो देखिए बस इसका मैंने पेड़ा बना लिया है और इसको भी मैं इसी तरह से ट्रे के अंदर रख दूंगी और इस ट्रे को भी हमने कवर करके रखना है। बटर पेपर लगा दिया, इसको ग्रीस नहीं किया है, वो करने की ज़रूरत नहीं है। और हमने इसको भी कवर कवर करके रखना है कपड़े से। अब बना लेते हैं रेजन्स बंस बना रहे हैं। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा डो लिया है, इसके अंदर किशमिश ऐड की है वन टेबल स्पून के बराबर। इसको हमने मिक्स कर दिया है और इसी तरह से हम इसको शेप दे लेंगे, राउंड शेप दे लेंगे, जिस तरह से पेड़ा बनता है बस उसी तरह से। तो ये हमारे रेजन्स बंस बन जाएंगे। इसको भी मैं ट्रे पे रख दूँगी। अब आ जाते हैं हम अपनी चॉकलेट वनीला ब्रेड की तरफ। तो इधर मैंने थोड़ा सा पोर्शन ले लिया है और ब्रेड का और मतलब डो का ले लिया है। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा कोको पाउडर ऐड किया है। कोको पाउडर आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, जितना आप इसको चॉकलेटी बनाना चाहते हैं। तो बस मैंने अंदाजे से ही ऐड किया था, बाद में थोड़ा सा और भी ऐड किया था क्योंकि इसका कलर मुझे लाइट लग रहा था। बस इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है, बहुत अच्छे से आपने कोको पाउडर का मिक्स कर देना है। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है।
और इसको मैं स्क्रैपर से समेट लूँगी इस तरह से और मैदा लगा के हम इसको स्मूथ कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से आपने इसको स्मूथ कर लेना है। और उसके बाद थोड़ा सा और पोर्शन लेंगे हम वाइट डो का, जो वनीला फ्लेवर का हैगा। काउंटर टॉप को साफ़ कर लेंगे और उसके बाद थोड़ा सा पोर्शन लिया है हमने वनीला ब्रेड का हमारा। इसको स्मूथ कर लेंगे अच्छे से। स्मूथ करने के बाद इसको मैंने हाथ से ही फैला लिया है, क्योंकि इधर मैं आपको आइडिया देने के लिए बहुत छोटा सा लोफ बना रही हूँ और आप लोग बनाना चाहते हैं तो बड़ी लोफ टन के अंदर इसको बनाइएगा, बड़ी ब्रेड को, तो ये बहुत अच्छा खूबसूरत बन के निकल कर आता है। और दूसरे वाले इसको, इसको मैंने बेल लिया है, जो ब्राउन वाला पार्ट था हमारा, इसको मैंने बेल लिया अच्छी तरीके से। थोड़ा सा बड़ा रखना है इसको हमने इस तरह से, और इसको भी मैं बेल लूँगी, थोड़ा सा बेल लेना है बस आपने इसको। और इसके बाद इसको इसी डो के ऊपर रख देना है, ब्राउन वाले डो के ऊपर इस तरह से, और इसको हम फैला लेंगे थोड़ा सा हाथ से। और इसको हमने इस तरह से रोल कर देना है स्विस रोल की तरह। तो एक तरह का स्विस रोल बन के तैयार होगा। जब ये बेक हो जाएगा उसके बाद मैं आपको कट करके दिखाऊंगी। बहुत खूबसूरत लगता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। इसको आप चॉकलेट स्प्रेड के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो अब आ जाते हैं दूसरे शेप की तरफ। तो इसके लिए मैंने पूरा डो ले लिया है, इसको हमने स्मूथ कर लिया अच्छी तरीके से। इसमें से मैंने दो पीस कर लिए हैं। इसको बस मैंने हाथ से ही फैला लिया है इस तरह से। अब क्या करेंगे, इसके हमने छोटे-छोटे से पोर्शंस जो हैं वो कट कर लेने हैं। तकरीबन छः मैंने कट किए हैं और ये जो छः जो हैं इसके मैंने छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेने हैं, थोड़ा सा स्मूथ करते हुए, जिस तरह हम पेड़े बनाते हैं बस उसी तरह से। और इसको मैं साइड पे रखती चली जाऊँगी इस तरह से। अब बॉल्स मैंने बना लिए थे, बाकी जो डो बचा है उससे मैं दूसरे बन का शेप बना लूँगी। तो यहाँ मैं बना रही हूँ एक स्प्रिल वाला बन बना, बना रही हूँ जो बेकरीज़ वगैरह पे शीर माल के नाम से भी सेल हो रहा होता है। तो इसको आपने इस तरह से बस रोल कर लेना है सिलेंडर शेप में, इस तरह से जितना बड़ा कर सकते हैं उतना कर लीजिएगा। और उसके बाद बस आपने इसको इस तरह से रोल कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आपने बस इसको रोल कर लेना है। अब इसको मैं डायरेक्टली ट्रे पे रख दूँगी। तो देखिए ट्रे को मैंने किस तरह से कवर करके रखा हुआ है, तो आपने भी इसी तरह से बंस को कवर करके रखना है। तो इसको मैंने इसके ऊपर रख दिया है। अब जो दूसरा वाला शेप है जो हमने बॉल्स बनाए थे छोटे-छोटे से, उससे हम एक फ्लावर बना लेंगे। तो इस तरह से आपने एक सेंटर में बॉल रखना है और चारों तरफ बाकी के जो पेड़े हैं बड़े साइज़ के वो आपने इस तरह से रख देने हैं और इसको थोड़ा सा आपने मिला देना है, ताकि बहुत ज़्यादा नहीं क्लोज़ कीजिएगा, बस हल्का सा आपने इसको मिला देना है इस तरह से। तो ये जब बेक होगा तो एक अच्छा सा फ्लावर बन जाएगा। इसको आपने कवर करके रखना है 20 मिनट के लिए और जब 20 मिनट हो जाएंगे उसके बाद आपने एग ब्रश करना है। तो देखिए आपने इसको अच्छे से एग ब्रश कर देना है और इसको प्लीज़ रेस्ट करने के लिए ज़रूर रखिएगा। आप रखेंगे तभी आपके बंस अच्छे बन के तैयार होंगे। तो ये वाला स्टेप बहुत ज़रूरी होता है। अब मैंने थोड़े से तिल ले लिए हैं, इसके ऊपर थोड़े से तिल डाल दूँगी और चीनी भी ऐड करूँगी इसके ऊपर, क्योंकि ये थोड़े से मीठे बन होते हैं। और जो दूसरे वाले जो हमारे फ्लावर वाला जो बन है उसके ऊपर भी मैंने थोड़ी सी चीनी डाल दी है।
चीनी और तिल ऐड कर देंगे इसके ऊपर भी। और ओवन मैंने ऑन कर दिया था 200 डिग्री पे। 10 मिनट पहले ही इसको प्री हीट करेंगे और इसको हम बेक करेंगे 200 डिग्री पे तकरीबन 25 टू 30 मिनट्स के लिए। और यहाँ पे जो रेजन्स वाले बनते हैं इसके ऊपर मैंने रेजन्स लगा दिए, जो अशरफी वाले बनते हैं उसके ऊपर मैंने अशरफियाँ लगा दी हैं। अब इसको मैं बेक करने के लिए रख दूँगी और जो लोग इलेक्ट्रिक ओवन में बेक करना चाहते हैं वो लोग दोनों रॉड्स को ऑन करके बेक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे ये जो सेवरी वाले बंस थे वो बेक होकर आ चुके हैं। जैसे ही वो बेक हो जाएंगे आपने क्या करना है, इसके ऊपर जल्दी से ऑयल लगा देना है। सारे बंस के ऊपर अच्छी तरीके से आप ऑयल लगा दीजिएगा। उसके बाद आपने इसको एक कपड़े से कवर करके रख देना है तकरीबन आधे घंटे के लिए, जब तक वो ठंडे नहीं हो जाते। तो इसी तरह से ये दूसरे वाले बंस भी आ गए थे बेक होकर, तो इसको इसके ऊपर भी आपने जल्दी से ऑयल लगा देना है। ऑयल लगाने के बाद आपने इसको भी कवर करके रख देना है। तब आप इसको कवर करके रखेंगे, इसको रेस्ट मिलेगा और ये अंदर से और मज़ीद सॉफ्ट हो जाते हैं। जब आप निकालते हैं तो ऊपर से थोड़े से हार्ड होते हैं, ऑयल वगैरह लगाने से ये सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसी तरह इसको आपने कवर करके रख देना है और आधे घंटे के बाद आप इसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद निकाल के आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो इधर आधा घंटा हो गया है, इधर मैं आपको दिखा देती हूँ इसका रिज़ल्ट। तो देखिए कितने सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं, ये बहुत ही मज़ेदार बने थे और घर में इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। ये देखिए दोनों टाइप की जो हमारी ब्रेड्स थी वो बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुई हैं। मैं आगे आपको इसको कट करके भी दिखाऊंगी। और ये burger buns हैं, तो इसको मैंने इस मोल्ड में इसलिए रखा था ताकि इसका शेप जो है वो परफेक्ट आए। ये देखिए ट्रे में रखते हैं तो वो थोड़े से फैले हुए बनते हैं, इस तरह से उठे हुए नहीं बनते हैं, इसलिए इसको मैंने इस मोल्ड के अंदर रख दिया था। तो ये भी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। और ये है हमारी focaccia bread, जो कि मुझे बहुत पसंद है और ये बहुत ही मज़े की लगती है। आप इसको किसी भी सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हैं और ऑमलेट्स वगैरह के साथ भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। ये हमारी cheese bread है, इसमें से थोड़ा सा चीज़ बाहर आ गया था, बहुत ज़्यादा नहीं आया था, बहुत थोड़ा सा बाहर आया था। और ये हमारी छोटी ब्रेड ही बहुत खूबसूरत बनी थी और देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है। अब मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ कुछ ब्रेड्स को। तो ये देखिए सबसे पहले ये हम कट कर लेते हैं vanilla chocolate bread. और ये आप बड़े लोफ में बनाएंगे तो ये बहुत अच्छी लगेगी और ये बहुत मज़ेदार बनती है, क्योंकि एक चॉकलेट का फ्लेवर होता है इसके अंदर और वनीला का फ्लेवर होता है, तो बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। और आप लोग चाहें तो इस, इसको आप बंस वगैरह के शेप में भी बना सकते हैं चॉकलेट और वनीला की कॉम्बिनेशन के साथ, क्योंकि मैंने आपको बहुत सारे शेप्स सिखाए हैं तो आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो ये भी मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी परफेक्ट बन के तैयार हुई है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।